नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों, हमने पिछले वीडियो लेक्चर में आपको रैखिक अवकल समीकरण Linear Differential Equation के बारे में बताए थे। आज हम लोग रैखिक रूप में समानेय समीकरण, यानी ऐसा समीकरण जिसे कि हम लीनियर इक्वेशन रैखिक समीकरण में बदल सकें, समानेय कर सकें, रिड्यूस कर सकें, और ऐसे इक्वेशन को बर्नौली समीकरण के नाम से हम लोग जानते हैं, क्योंकि इस इक्वेशन को बर्नौली ने डिस्कवर किया था, खोज किया था प्यारे बच्चों। तो यहां पर इसको उसी के नाम पर बर्नौली समीकरण कहा गया है। हम लोग जो समीकरण दिया रहेगा उसको रिड्यूस करेंगे, वहां से है ना स्वतंत्र और परतंत्र चर, कभी-कभी दोनों चरों को चेंज करेंगे, है ना। तो इस प्रकार यहां पर है ना जो हमको मिलेगा हम उसी को क्या कहेंगे, बर्नौली समीकरण कहेंगे। ठीक, तो चलिए, an equation is of the form, एक सेकंड बच्चों, चलो इसका परिभाषा है समीकरण dy by dx plus py is equal q into y to the power n। ये देखिए यहां पर डिपेंडेंट वेरिएबल y और इंडिपेंडेंट वेरिएबल x, तो इधर पूरा x में होना चाहिए था लेकिन मिक्स है, दोनों है। हम ऐसे इक्वेशन को रैखिक अवकल समीकरण Linear Differential Equation में क्या कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं, समानित कर सकते हैं, समानीय कर सकते हैं प्यारे बच्चों। An equation is of the form dy by dx plus py is equal q y power n is called Bernoulli's equation. समीकरण dy by dx plus py is equal q into y to the power n के रूप के समीकरण को बर्नौली समीकरण कहते हैं। ठीक है, अब इसका सॉल्यूशन कैसे निकालते हैं, समीकरण का हल कैसे प्राप्त करते हैं, जैसे कि हमको दिया रहेगा dy by dx plus py is equal q y power n। समीकरण एक को y power n से क्या करेंगे, भाग देंगे। Y power n से भाग दीजिएगा, क्यों? क्योंकि इधर पूरा x में होना चाहिए, तो हमने y power n से भाग दिया, p y upon y power n is equal q। अब इसको हम डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर ले जाएंगे, हर से अंश ले जाएंगे। Y to the power minus n dy by dx plus p y to the power 1 minus n is equal कितना, q। अब क्या कीजिएगा, चलो ये तो q of x हो गया समझो, लेकिन यहां पर ओनली y होना चाहिए था। कहां पर? यहां पर, यहां पर y power 1 minus n है, लेकिन यहां पर ओनली y होना था। तो चलिए हम y बनाने के लिए दूसरे वेरिएबल में क्या कर दें, बदल दें। तो y to the power 1 minus n को क्या सपोज कर लीजिएगा, v, या तो pv होना चाहिए या px होना चाहिए या py होना चाहिए। यदि pv है तो इधर dv upon dx होना चाहिए, यदि px है, ए, सॉरी py है तो dy by dx होना चाहिए, तो है, लेकिन y नहीं है। हमें इसको उसी फॉर्म में लाना होगा। अब देखो आपने y को बदल दिया v में, तो इधर भी तो बदलना पड़ेगा y के प्लेस पर जहां जहां है। तो हम यहां पर क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे, अवकलन करेंगे प्यारे बच्चों। 1 माइनस एन माइनस 1 तो माइनस एन होगा, y का dy by dx होगा और ये dv upon dx होगा। अब y power minus n dy by dx के जगह में 1 upon 1 minus dv upon dx रखेंगे। देखो इसके जगह में हमने तो चेंज किया ना, चलो रखते हैं, तो क्या आएगा, 1 अपॉन 1 माइनस एन, ये हो गया dv upon dx plus यहां पर क्या हो जाएगा, pv is equal कितना, q। अब इसमें देखो dv upon dx p 1 minus n v q। अब देखो ये क्या बन गया, dv upon dx pv is equal q of x, जो एक रैखिक अवकल समीकरण है, Linear Differential Equation है। अब ये बदल गया। अब इसका हल के लिए क्या करते हो, यहां पर P के जगह में कौन बैठा है, ये देखो पूरा P one minus N, और Q के जगह में तो Q दिख रहा है। बस वही काम करना है, इंटीग्रल फैक्टर इसके हिसाब से। ये देखो dx है तो P dx होगा। सॉल्यूशन किस में आएगा, V में आएगा। P dx, P dx, Q dx plus C। अंत में हम v का वैल्यू रखेंगे। हल होने के बाद v का मान रखने पर समीकरण का अभीष्ट हल, रिक्वायर्ड सॉल्यूशन प्राप्त होता है। ये देखिए अभीष्ट हल प्राप्त होता है। ठीक है प्यारे बच्चों, देखिए बच्चों ये हमारा समीकरण दिख रहा है, dy by dx plus y upon x plus y square, ये बन गया समीकरण नंबर एक। ये देखो dy by dx plus py is equal q y power n, जो बर्नौली का समीकरण है, बर्नौली के समीकरण के रूप का है, जिसे रैखिक अवकल समीकरण में, रैखिक अवकल समीकरण में रिड्यूस कर सकते हैं, समानयन कर सकते हैं बच्चों। चलिए समानयन कीजिएगा। तो मैंने कहा था इधर जो भी y रहेगा जितना भी, उसको पूरे को डिवाइड करना। जैसे कि इसके पहले y पावर n था तो y पावर n से दोनों पक्षों को हमने डिवाइड किया था, भाग दिया था प्यारे बच्चों। अब हम समीकरण एक में y स्क्वायर से क्या करेंगे, भाग देंगे। क्या आएगा, one upon y square dy by d x y upon x y square is equal कितना वन। हमने पाया y power minus two d y by d x plus यहां पर होगा one upon x y power minus one is equal कितना वन। अब यहां पर y power minus one को क्या सपोज कीजिएगा, v minus one y power minus one minus one, y का dy by d x is equal कितना dv upon d x. आपने पाया y power minus two dy by d x is equal minus dv upon d x. चलो रखो इसमें कितना आएगा इसका, minus dv upon d x plus कितना वन अपॉन एक्स, ये कितना हो जाएगा इसका v is equal कितना वन। आपने पाया dv upon d x minus one upon x v is equal कितना माइनस वन, जो एक रैखिक अवकल समीकरण है, जो एक रैखिक अवकल समीकरण है। ठीक है, अब यहां पर देखो जिसकी तुलना dy by dx plus py is equal q से करेंगे तो यहां पर क्या हो जाएगा, देखो p के जगह में कौन बैठा है, माइनस वन अपॉन एक्स। देखो देखो ये देखो p के जगह में माइनस वन अपॉन एक्स और q के जगह में माइनस वन। अब हम निकालेंगे समाकल गुणक integral factor eight e to the power integration p d x minus one upon x d x, p का वैल्यू डालिएगा तो इंटीग्रेशन आप one upon x d x कितना हो जाएगा इसका log x, n log m से लाग माने माइनस को हटाइएगा तो यहां ऊपर में आ जाएगा देखो इसके, और ई पावर लाग हटेगा तो x to the power minus one one upon x. अब सॉल्यूशन, समीकरण का हल क्या होगा, आपके पास डिपेंडेंट वेरिएबल क्या है v, I F क्या है वन अपॉन एक्स, इसके बाद q कितना है minus one, I f one upon x d x plus कितना c। आपने पाया one upon x is equal minus integration of one upon x that is कितना लाग एक्स प्लस कितना सी। अब v का वैल्यू रखिएगा, हमने y power minus one को v suppose किया है प्यारे बच्चों, तो रखेंगे तो पाएंगे यहां पर y to the power minus one upon x plus कितना log x is equal कितना c। फाइनली हमको मिला, हम y को नीचे ले जाएंगे डिनोमिनेटर में, वन अपॉन एक्स वाई प्लस कितना log x plus is equal कितना c। तो ये फाइनल आंसर आएगा। बस इसी ढंग से बर्नौली समीकरण को क्या करते हैं, है ना, रेखिक यानी Linear Differential Equation में रिड्यूस करते हैं और Linear Differential Equation जो सॉल्व करते हो आपको तो मालूम है कैसे सॉल्व करते हो, बस वही काम यहां पर भी हमको करना है। अगला क्वेश्चन देखिए प्यारे बच्चों, सबसे पहले देखिए इसको हमने माना one minus x square d y by d x plus x y is equal x y square. तो हमेशा जब कभी भी ऐसा आए तो आप dy by D x को सिंगल कीजिएगा। तो सबसे पहले हम समीकरण एक में वन माइनस एक्स स्क्वायर से क्या किए, दोनों पक्षों को भाग दिए प्यारे बच्चों। यहां पर देखिएगा कैसे हुआ, आपने पाया dy by d x plus x y upon one minus x square is equal x y square upon कितना वन माइनस एक्स स्क्वायर। अब जो ये देखिए बर्नौली के रूप का है, यहां पर वाई स्क्वायर आ गया, वाई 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 स्क्वायर, जो क्या है बर्नौली समीकरण है। अब हम इसको वाई स्क्वायर से भाग देंगे, वाई स्क्वायर से दोनों पक्षों को भाग देने पर भाग दीजिएगा, क्या पाइएगा, y to the power minus two मैं डिवाइड करूंगा तो ऊपर ले जाऊंगा तो माइनस में आएगा, यहां पर एक कैंसिल होगा, मुझे मिलेगा one minus x square y power minus one, और यहां पर पूरा y जो है फिनिश हो जाएगा। हमने यहां पर सपोज किया y to the power minus one को v जैसे कि इसके पहले माना गया था, minus y power minus two, differentiate कीजिएगा, n x n minus one का फॉर्मूला लगाइएगा, आप पाइएगा minus y power minus two d y by d x is equal कितना d v upon d x. Finally हमने पाया y to the power minus two d y by d x is equal minus d v upon d x. तो आपने क्या क्या चेंज किया, आपने y power minus two d y by d x के स्थान पर minus d v upon d x write किया, और यहां पर x upon one minus x square ये हो जाएगा v, और इधर हमारे पास x upon one minus x square. Check कर लीजिएगा, बिल्कुल ठीक है।
अब माइनस का मल्टीप्लाई करेंगे प्यारे बच्चों, तो माइनस का मल्टीप्लाई करेंगे, इस माइनस जो आएगा, माइनस आएगा यहाँ पर, तो मैं इसके अंदर ले जा करके वन माइनस एक्स स्क्वायर को मैंने राइट किया एक्स स्क्वायर माइनस वन, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होगा प्यारे बच्चों। यहां भी माइनस आएगा, गुना करेंगे तो, तो इसलिए इसको भी हम x square minus one write कर लिए, जो क्या है बर्नौली सॉरी रैखिक अवकल समीकरण है, जो क्या है रैखिक अवकल समीकरण है। ठीक है, अब यहां पर देखो, इसकी तुलना करो P के स्थान पर और Q के स्थान पर। P is equal कितना हो गया x upon x square minus one, और Q is equal कितना हो गया x upon x square minus one. देखिए P और Q आपको मिल गया। अब क्या कीजिएगा, आपको निकालना है integral factor e to the power p d x, और यहां पर हमने क्या किया x upon x square minus one रखा। अब देखिए यदि मैं इसका इंटीग्रेट करूं, ये हमको दिया है समझो, तो हम क्या करेंगे एक्स स्क्वायर माइनस वन को टी सपोज करेंगे, two x d x d t होगा, x d x d t by two होगा, यही तो जानते हैं। यहां रखिएगा तो one by two d t by t होगा, और डी टी बाई टी को हम one by two log t write करेंगे, और टी के जगह में रखिएगा तो पाइएगा वन माइनस कितना, sorry x square minus one log x square. तो ये इस ढंग से हम डायरेक्टली इसको कर सकते हैं, one by two log x square minus one. अब वन बाई टू को हम इसके पावर में ले जाएंगे तो क्या पाएंगे, square root x square minus, यानी पावर वन बाई टू मतलब स्क्वायर रूट होता है, ई पावर लॉग हटाइएगा तो क्या पाइएगा root x square minus one, ये आ गया। अब समीकरण का हल v में आएगा, समीकरण का हल v into square root x square minus one is equal कितना होगा, ये आ जाएगा root x square minus one, और इसके बाद आएगा q, q x upon x square minus one d x, v square root x square minus one x upon square root x square minus one d x plus c, यहां पर क्या होगा x square minus one t, two x d x is equal d t, x d x is equal कितना हो गया d t by two, v square root x square minus one, one by two, ये हो जाएगा d t by square root t plus कितना सी। अब इसमें ये आ गया v square root x square minus one is equal, यहां पर हम इस पूरे को यदि इंटीग्रेट करें तो वन बाई रूट टी है, t power minus one by two आएगा। इसका मतलब हम इसमें पाएंगे ये आ जाएगा रूट टी, है ना, अपान कितना वन बाई टू प्लस कितना सी। तो ये वन बाई टू से कैंसिल होगा, हम इसकी जगह में रखेंगे x square minus one square root x square minus one plus c. अब इसको v के जगह में रखिएगा y to the power minus one root x square minus one is equal square root x square minus one plus c. अब इसे डिवाइड कीजिएगा तो आप पाइएगा वन प्लस, ये देखो c upon square root x square minus one. तो ये इसका सॉल्यूशन है, आप किस ढंग से रखना चाहते हैं आपके ऊपर है। ठीक है प्यारे बच्चों, कैसे सॉल्व हुआ समझ में आया? आप सबसे पहले y के फॉर्म में आरएचएस में जो भी है हम उसके द्वारा पूरे को डिवाइड कर रहे हैं, और py लाने के लिए हम y के प्लेस पर जो भी रहेगा उसको v सपोज करके, है ना, डायरेक्ट हम इसको समानित करके, समानयन करके, रिड्यूस करके रैखिक अवकल समीकरण में बदल रहे हैं प्यारे बच्चों। और बाकी हम जानते हैं रैखिक अवकल समीकरण कैसे हल होता है। आइए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन आपके पास क्या है। यहां पर देखिए समीकरण एक बर्नौली के रूप का कैसे पता चला, देखो इधर वाई स्क्वायर है भाई, समीकरण एक देखने से ही पता चलेगा बर्नौली का समीकरण है। हम क्या करेंगे, इसे y पावर टू से दोनों पक्षों में भाग दीजिएगा, क्या पाइएगा y power minus two d y by d x plus one upon x y power minus one, ये हो गया साइन एक्स। अभी तो आप माने थे, मैं डायरेक्ट लिख देता हूं y पावर माइनस वन को v सपोज कीजिएगा और y power minus two d y by d x is equal, आप डायरेक्ट लिख लीजिएगा minus d v upon d x. तीसरी बार बना रहा हूं इसको अभी। यहां पर हम minus d v upon d x हम राइट करेंगे minus d v upon d x plus कितना one by x v is equal कितना साइन एक्स। ये देखिएगा माइनस का गुना कीजिएगा तो पाइएगा d v upon d x minus one upon x, ये हो गया रैखिक अवकल समीकरण। यहां पर p के प्लेस पर हमारे पास वन बाई एक्स हो गया, q के प्लेस पर माइनस साइन एक्स हो गया। हम यहां पर निकालेंगे इंटीग्रल फैक्टर की बात करेंगे, e to the power p d x होगा, p के प्लेस पर रखिएगा minus one upon x d x और इसको कहेंगे log x और ऊपर जाएगा यानी माइनस जो है फार्मूला लगाएंगे log का x पावर माइनस वन। तो फाइनली हमने पाया वन बाई एक्स।
सॉल्यूशन आपके पास आएगा v into one by x is equal one by x into कितना minus sine x d x plus कितना c। तो इस तरीके से हमने v का मान रखा y power minus one, one upon x. बच्चों इसका तो हम समाकलन नहीं कर पाएंगे, कर पाएंगे साइन x का वैल्यू डाल करके आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, ऐसे इतना भी रख सकते हो। ऐसा करो, साइन x का वैल्यू क्या होता है मालूम है ना, x minus x cube upon three factorial plus x power five upon five factorial dash dash and so on चलता रहेगा। इसमें रखिएगा तो आप पाइएगा x minus x cube upon three factorial x power five upon five factorial dash dash and so on upon कितना हो गया x और ये हो गया कितना प्लस सी। ये आपके ऊपर है, आप कहां तक जाना चाहते हो। Is equal देखो माइनस एक एक को सॉल्व करें तो वन माइनस कितना x square upon three factorial plus x power four upon five factorial. तो इस ढंग से आते जाएगा, ये आएगा dx plus कितना c। फाइनली आप इसको क्या कर सकते हो, माइनस वन का हुआ x, इसका x क्यूब बाई थ्री, तो x cube by three factorial into three, x power five upon five factorial into कितना फाइव। तो इस ढंग से आप इसको सॉल्व करेंगे डैश डैश एंड वन, इसी ढंग से आप कर सकते हो। ठीक है प्यारे बच्चों, बस तरीका यही होगा। तो आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। ये देखिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन। ऐसा क्वेश्चन के लिए क्या करते हैं देखिएगा, equal e power x minus y, इसको हम क्या राइट कर सकते हैं देखिएगा, e power minus y, e power x, e power y. क्या कीजिएगा, dy by D x, इसको आप अंदर ले जाइएगा ई पावर टू एक्स और ये हो जाएगा ई पावर माइनस वाई। यहां पर आएगा तो क्या हो जाएगा ये, ये देखो ई पावर एक्स, ये हो गया। अब इसको हम लोग, ठीक है ना, या ऐसा कर सकते हो क्या, इसको एक काम करो, इसको ना आप क्या करो, dy by d x e power x upon e power y कर दो, e power x e power y, इसको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके धर ले जाओ, dy by d x, तो ये पावर टू एक्स हो जाएगा और minus e power x e power y हो जाएगा, तो इसको e power y d y by d x ले सकते हैं, plus e power x e power y ले सकते हैं, is equal कितना ई पावर टू एक्स। अब यहां पर देखो ये बर्नौली का समीकरण के रूप का है, ई पावर वाई को क्या सपोज कीजिएगा, we suppose कीजिएगा, तो ई पावर वाई और ये हो गया dy by d x is equal d v upon कितना हो गया डी एक्स। तो यहां पर क्या पाया आपने, d v upon d x plus e power x into कितना we is equal कितना हो जाएगा इसका ई पावर कितना टू एक्स, ये आ गया। अब ये किस रूप में आ गया भाई, जो रैखिक अवकल समीकरण दिख रहा है आपको, अब p के प्लेस पर क्या है, e पावर x है, q के प्लेस पर क्या है, e पावर 2x है। हम लोग क्या निकालेंगे, integral factor e to the power कितना होता है, p dx होता है, e पावर कितना हो गया, e पावर x dx हो गया, तो e power e power x हो गया प्यारे बच्चों। अब देखो इसमें सॉल्यूशन क्या आना है, v into e power e power x is equal e power e power x into कितना, e पावर 2x। तो e पावर 2x है तो इसको ऐसा लिख दो ना, e power x dx plus c। अब इस e पावर x को आप सपोज कीजिएगा t, तो e power x dx is equal dt हो गया बच्चों। इसमें रखिएगा तो पाइएगा ये आ जाएगा e पावर t और t। अब इसको इंटीग्रेशन बाई पार्ट कीजिए, खंडसा समाकलन कीजिए, तो है ना, पहला वैसी दूसरे का, फिर दूसरे का, फिर पहले का अवकलन, दूसरे का समाकलन, फिर समाकलन, तो ये आ जाएगा इतना, आपको तो मालूम है। e पावर x, यहां से e पावर t को कॉमन निकाल के t का वैल्यू रख दिया मैंने, ये देखिएगा। अब इसमें v का वैल्यू डाल दीजिएगा, v का वैल्यू क्या है आपके पास, e पावर कितना है, y है, तो e पावर y, और यहां पर इसको डिवाइड कीजिएगा तो ये आ जाएगा c upon e power e power x, ठीक है। यानी आपने पाया e power y is equal e power x minus one plus कितना हो जाएगा c e power e power x minus में। तो इस ढंग से आप सॉल्यूशन ला सकते हो, ठीक है प्यारे बच्चों। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या है, ये देखिए बहुत ही simple question, y square extra है तो क्या करो, वाई स्क्वायर से भाग दो, बर्नौली दिख रहा ना, वाई स्क्वायर से भाग, अच्छा एक्स इधर भी है तो एक्स वाई स्क्वायर से भाग दे दो, चलो तो यहां पर कितना आएगा, y power minus two d y by d x plus y power minus one upon x, और ये आ गया लाग एक्स अपान एक्स। देखिए चेंज हो गया, y पावर माइनस वन को भी सपोज कीजिएगा तो हम पाएंगे minus two d y by d x, हम डायरेक्ट लिख रहे हैं क्योंकि इसको कई बार बना चुके हो, अभी माइनस में आएंगे, यहां पर रखिएगा minus d v upon d x और ये आ जाएगा one by x v is equal कितना लाग एक्स अपान एक्स। चलो यानी हमने पाया d v upon d x minus कितना one by x v is equal minus कितना लाग एक्स अपान एक्स। अब यहां पर p के प्लेस पर minus one by x, q के प्लेस पर minus log x upon x है प्यारे बच्चों, तो ये क्या हो जाएगा, I F निकालेंगे, e to the power minus one by x d x पाएंगे, e पावर कितना माइनस लाग एक्स हो गया, e पावर कितना log x power minus one हो गया, और इस तरीके से आपने पाया वन बाई एक्स। सॉल्यूशन किस में आएगा, समीकरण का हल हम पाएंगे v into one by x is equal one by x into कितना log x upon x minus में हो गया, डी एक्स प्लस कितना c, v one by x minus को बाहर कीजिएगा, ये आपको मिलेगा वन बाई एक्स स्क्वायर कितना हो गया लाग एक्स प्लस कितना डी एक्स प्लस सी। तो हमने पाया v वन माइनस ए, इसका इंटीग्रेट करेंगे, लाग एक्स पहला हो गया, इसका माइनस वन बाई एक्स, फिर माइनस लाग एक्स का वन बाई एक्स है ना, इसका माइनस वन बाई एक्स तो माइनस माइनस प्लस, फिर वन अपान एक्स स्क्वायर, फिर लाग एक्स का माइनस वन अपान एक्स तो ये माइनस वन अपान एक्स, ये आ जाएगा <clears throat> प्लस कितना सी, डायरेक्ट लिख दिया मैंने बच्चों। अब v हमारे पास कितना है, y पावर माइनस वन है, तो वन बाई एक्स माइनस को अंदर ले जाइएगा तो आप लाग एक्स प्लस कितना वन अपान एक्स पाइएगा, ठीक है। तो one upon y x y is equal, अब जो कैंसिल होता है कैंसिल कीजिए, नहीं तो आंसर है बच्चों यही, बस इसी ढंग से काम करना है, ठीक है। और भी देख सकते हो, ये क्वेश्चन है, देखो इसमें क्या करोगे, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, इसके पहले जितना भी था सब अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, ठीक है ना। यहां पर क्या करो, कास स्क्वायर एक्स से भाग दे दो, कास स्क्वायर एक्स से भाग क्या कीजिएगा, तो इसमें पाइएगा sec square y, cos square y से भाग, sorry sec square y dy by d x, x sine two y का कितना हो गया two sine y cos y upon कितना हो गया कॉस स्क्वायर वाई, और ये हो गया एक्स क्यूब। कॉस वाई से कॉस वाई कैंसल, हमने पाया sec square y d y by d x, और यहां पर साइन बाई कॉस बचेगा तो टू एक्स टेन वाई। अब ये बन गया बर्नौली, तो हम यहां पर टेन वाई को सपोज करेंगे v, तो हम पाएंगे कितना sec square y d y by d x is equal कितना प्यारे बच्चों d v upon d x, मालूम है ना। यहां पर आ गया d v upon d x plus कितना, इसमें हमारे पास आ गया two x v, two x v is equal x cube. अब ये है ना रैखिक अवकल समीकरण है, यहां पर p के जगह कौन है टू एक्स, क्यू के जगह कौन है प्यारे बच्चों एक्स क्यूब। आपने इंटीग्रल फैक्टर फाइंड किया, e to the power कितना हो गया p dx हो गया, तो e पावर कितना हो गया टू एक्स डी एक्स हो गया, एक्स स्क्वायर बाई टू हुआ तो e to the power x square हुआ, सिंपल। अब सॉल्यूशन किस में आएगा, समीकरण का हल किस में आएगा बच्चों, v e power x square is equal e power x square into x cube d x plus c. क्या राइट कीजिएगा, एक्स स्क्वायर यहां पर एक्स स्क्वायर को इसके साथ दे देते हैं और एक एक्स डी एक्स को इसके साथ दे देते हैं बच्चों। एक्स स्क्वायर को टी मानिएगा, two x d x d t हो गया, ये देखो, और x d x is equal d t by two हुआ, बस simple. V e to the power x square is equal one by two और ये आ जाएगा t e power t d t plus कितना सी। हम वन बाई टू को बाहर किए हैं, ई पावर कितना x square one by two, और इसका तो डायरेक्ट मैं लिख देता हूं ना, e power t t minus one, खंडसा समाकलन को करोगे तो आएगा ही इंटीग्रेशन बाई पार्ट में। V e power x square is equal one by two, ये आ गया e power x square, x square minus कितना वन प्लस कितना सी। वी का वैल्यू आपके पास क्या है भाई टेन वाई, तो tan y e power x square से भाग दे दीजिएगा, पाइएगा माइनस एक्स स्क्वायर, ये आपका आंसर आ गया। बस इसी ढंग से काम करना है। देखो और भी है क्या क्वेश्चन, ये देखो यहां पर किससे भाग दोगे, वाई क्यूब से भाग देने पर, ये देखो वाई क्यूब से भाग दोगे, उसके बाद वाई पावर माइनस टू को वी मान करके हल करोगे, तो ये आपके लिए वर्क हो गया प्यारे बच्चों। ठीक है, इसको बनाइएगा। ठीक है, तो इसी ढंग से आपको करना है। मुझे उम्मीद है प्यारे बच्चों आपको है ना मेरा क्लास बहुत अच्छा लग रहा होगा, बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। ठीक है, बस प्रैक्टिस करते रहें। जैसे कि मैंने आज आपको बर्नौली का समीकरण समझाया, तो आप क्या कीजिएगा है ना, आप घर में प्रैक्टिस करेंगे, पहले कंसेप्ट समझिए, और इसके अलावा ये तो क्वेश्चन आपको दिया है हम, इसके अलावा और भी क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिएगा। एक बार दिमाग में बैठेगा प्यारे बच्चों, कभी नहीं भूलना है, आप अच्छे से कर सकते हैं। ठीक, बिल्कुल कर सकते हैं। तो आज का क्लास यहीं तक रखते हैं बच्चों। यदि अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।